हेलो माय लवली बेकर्स, आज के इस Video में एक बहुत ही शानदार से कलर कॉम्बिनेशन में एक खास ट्रिक को यूज़ करके मैं आपके लिए एक अमेजिंग सी केक की decoration शेयर कर रही हूँ। तो आज के हमारी केक की decoration में हम कोई भी चॉकलेट यूज़ नहीं करने वाले, लेकिन फिर भी हम बहुत ही प्यारी सी एक डबल शेड की इस पर ड्रिप्स बनाएंगे। तो पूरे मेथड को एंड तक जरूर देखिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने पर्पल कलर की क्रीम से केक की Icing की है। आप चाहें तो इसके ऊपर कोई पैटर्न भी बना सकते हैं, ब्रश या फिर कोई भी किचन का टूल यूज़ करके। ऐसे बहुत सारे मेथड मैंने अपने चैनल पर ऑलरेडी शेयर किए हुए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। तो देखिए पर्पल कलर से क्रीम की Icing हो गई है। सिलिकॉन ब्रश की मदद से मैं इसके साइड में और इसके ऊपर की तरफ ये टेक्सचर बनाऊंगी। सिंपली आपको टर्न टेबल को रोटेट करते जाना है और बहुत ही प्यारा सा पैटर्न आपके केक पर बन जाएगा। फ्रेंड्स, जब मैं ये Video शूट कर रही थी तो गलती से मेरा कैमरा जो है वो ऑन होना रह गया था। तो इस केक की Icing करने के बाद, पैटर्न बनाने के बाद मैंने इसके नीचे की तरफ वाइट कलर की क्रीम से पर्ल वाला बॉर्डर भी बनाया था। वैसे तो वाइट कलर की क्रीम से जो पर्ल वाला बॉर्डर है वो मैंने अपने कई वीडियोस में शेयर किया हुआ है, I am sure आपको आता ही होगा। अब यहाँ पर देखिए मैंने लिया है ये ट्रोपोलाइट का वाइट वनीला कोल्ड ग्लेज। ये आपको किसी भी बेकरी का जहाँ सामान मिलता है वह मिल जाएगा। और उसको मैंने एक पाइपिंग बैग में डाला है और उसी के अंदर मैंने एक येलो कलर की ड्रॉप जेल कलर की डाली है। हल्का सा स्मज किया है, बहुत ज़्यादा स्मज नहीं करेंगे। और बस पाइपिंग बैग में डाल करके छोटी सी टिप कट करके हम केक की साइड में छोटी बड़ी कुछ ड्रिप्स बनाएंगे। अगर आप अच्छे से मिक्स कर देंगे फ्रेंड्स तो ये डबल शेड का जो इफेक्ट है वो नहीं आएगा। तो आपको अच्छे से कलर डाल के मिक्स नहीं करना है, पाइपिंग बैग के अंदर ही आप बस येलो कलर डाल दीजिएगा। और अब इसके ऊपर फ्लावर की decoration करने के लिए मैंने लिया है ये नूर का आर फोर्टी फोर nozzle. साइड में इसकी क्लियर पिक आप देख सकते हैं। और nozzle को हमें इस तरीके से पकड़ना है कि इसका जो चौड़ा वाला एंड है वो अंदर की तरफ रहे और पतला वाला एंड बाहर की तरफ। और वाइट कलर की क्रीम से देखिए मैं इसके एक साइड में ये तीन बड़े-बड़े फ्लावर्स बनाऊंगी। ये फ्लावर्स बनाने का डिटेल मेथड भी फ्रेंड्स मैं अपने चैनल पर शेयर कर चुकी हूँ, अगर आपसे मिस हो गया है तो ज़रूर देखिएगा। और अब केक की साइड में मैं इस तरीके से वाइट कलर की क्रीम से एक छोटी सी बेल बना दूंगी। सिंपली इसमें पाइपिंग बैग में मैंने क्रीम भरी है, छोटा सा छेद कट किया है, ये देखिए। और अब कलर कॉम्बिनेशन को देखते हुए मैंने ली है ग्रीन कलर की क्रीम। इसके अंदर मैंने हल्का सा येलो कलर मिक्स किया था जिससे कि एक ऑलिव शेड मेरा बन जाएगा। और पाइपिंग बैग में भर करके मैंने उसमें उल्टा भी कर दिया है। और जो फ्लावर्स हमने बनाए उनके आसपास और जो हमने ये स्टिक बनाई है उसके भी आसपास हम ग्रीन कलर की लीव्स बनाएंगे। हल्का हल्का अगर आप शेक करेंगे तो बहुत ही प्यारी आपकी लीव्स बनेंगी। ये देखिए, जहाँ भी आपको ज़रूरत लगे आप फ्लावर के आसपास ये लीव्स बना सकते हैं। अब इन फ्लावर्स को थोड़ा सा और येलो इफेक्ट देने के लिए मैं फूड स्प्रे जो आता है येलो कलर का वो स्प्रे कर रही हूँ। ये कॉर्नफ्लावर का बना होता है फ्रेंड्स, चीनी के साथ, तो कड़वा बिल्कुल नहीं होता, तो इस कन्फ्यूज़न में आप बिल्कुल भी मत रहिएगा। और साइड में जो केक की स्पेस बाकी रह गई थी वहाँ मैंने लगा दिए हैं वाइट कलर के एडिबल पर्ल्स। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही शानदार से कलर कॉम्बिनेशन में हमारा ये जो पर्पल केक है वो रेडी है। और इसको और ज़्यादा ब्राइट दिखाने के लिए आप देख सकते हैं मैंने नीचे वाइट कलर का बोर्ड चूज़ किया है।
तो I am sure आज की जो स्पेशल हमारी खास ट्रिक थी बिना चॉकलेट के ड्रिप्स बनाने वाली डबल शेड में आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो फटाफट से बिना देरी के इस Video को लाइक, शेयर और चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप चाहें तो मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो आज के लिए गाइस बस इतना ही। मैं मिलूंगी अपने नेक्स्ट Video में कुछ और नया सिखाने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।